अब हम सॉल्व करेंगे इस नीट 2022 के क्वेश्चन को। तो हमसे कहा गया है कि एक ग्लास सरफेस पर एक लाइट रे फॉल की है at an angle of 60 degree और हमसे पूछा है the angle between the refracted and reflected rays would be. तो दोस्तों जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा वही एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होगा, तो फिर रिफ्लेक्शन का एंगल हो जाएगा 60 डिग्री। और अगर रिफ्रैक्शन के एंगल की बात करें तो दोस्तों उसके लिए क्या होता है, sine i upon sine r होगा N glass upon N air. तो फिर दोस्तों sine i upon sine r equal to N glass upon N air. तो दोस्तों जब आप सॉल्व सॉल्व करेंगे तो आपके पास आएगा sine sixty upon sine r equal to root three upon one. तो साइन सिक्सटी हो जाएगा रूट थ्री साइन आर, ऐसे साइन आर की वैल्यू होगी root three root three cancel one by two, तो आर की वैल्यू होगी दोस्तों थर्टी डिग्री। तो फिर अगर हम यहाँ पर लिख दें थर्टी डिग्री तो फिर ये, ये कौन सी रे है, रिफ्लेक्टेड रे, और ये रिफ्लेक्टेड रे, तो इनके बीच का एंगल हो जाएगा ninety degree. So D is the right answer.